जानमंत्री नेजंदर मोजीजी से मेरी हाथ जोड़ के गुजारिस है इंशालला जैसे बच्चे आये हैं लोगों के ऐसे हमारा भी बच्चा आएगा 9323807C कि अब जो यह मत है कि बेटे ने क्या कहा था यूद की कोई संभावना नहीं है वार चालू हो गया है हमारी बैटरी डाउन हो गई है इसलिए हम आपसे कोंटेक्ट नहीं कर पाएंगे अगर किसी का मोबाइल मिला तो हम उससे आपसे बात कर सकते हैं एक्जेटली रोमानिया की गोडर से बारा मिनट के रास्ते पे वह पड़ाव डालके पड़े हुए है ना कोई केम्प है ना को होटेल है ना कोई खाना है ना माँ पानी की सुविदा है इस वक्त मैं एक ऐसे परिवार के पास बैठा हूं जो पिछले कई दिनों से पीड़ी थे कई दिनों से जो है सोए नहीं है कई दिनों से जो है वो जो है लगातार चिंटा में बने हुए हैं और दरसल क्यों चिंट वहाँ पर सिलसला जो जारी है उस दोरान इनका बेटा है वो वहाँ पर पढ़ाई करने के लिए गया हुआ था वो अभी फिलहाल जो है वहीं फसा हुआ है जिसका कोई जो है अब तो ऐसा हो गया पहले कुछ तो यह परिवार से बातचीत भी हो रही थी लेकिन अब जो है बा बच्चा यूक्रेन में कहां फसा हुआ है सरकार इस पर कितने तवज्जों देती है उनकी बातों को सुनिएगा जो है गौर से और इस वीडियो को जरा शेयर करिएगा कि ताकि यह अपना बच्चा अपना भाई अपना बेटा समझ कर इस वीडियो को वाइरल करना ताकि सर कार इनके बेटे को शुरक्षित लोटा सके यह मुम्रा सहर का बच्चा है आप सभी लोगों से बुजारिश है कि इस वीडियो को जरूर से जरूर से शेयर करें ताकि सरकार तक बात पहुंचे और सरकार इनके बेटे को सही सलामत सही सुरक्षित यहां लोटा है खान नौस क्या नाम है आपका मेरा नाम निजामुद्दीन हुसेन खां है और मेरा भतीजा जो है खान नोशाद अब्दुल रशीद ये फाइनल ये एंबीबीएस का युक्रेइन में टर्नो पॉल उनिवर्सिटी से कर रहा था तीन दिन पहले एंबेसी से इनको लेटर मिला कि इमिजे जीजबसें करी और रुमानिया के बोर्डर पर आ जए रुमानिया के बोर्डर पर खल शुबाँ पांश विजए ये वहां पोँच गए और अभी तक इनको कोई कोई सार संभाल नहीं है कोई इनकी पूस्तास नहीं है बार बार आता है अंदर से आवाज के लाईन में खड होते हैं तो एक अंदर से आवाज आती कि लड़कीय एक लाई वालुनेका का मतलब किस तरह से सर्कार इक तरफ कह रही है तो आपका बेटा किदर है उसमें हमारा बेटा वहाँ हुआ लड़कों की लाईण में खड़ा है लेकिन वहास की गोवर्मेंट शाद में अब पहले लड़किया जाएगी जैसे कि तीन फ्लाइट दो दिल्ली में और एक बॉम्बे में तीन फ्लाइट आईए जिन में 90 पर्षन लड़किया आईए अब उनको कह रहे हैं कि शाम तक फ्लाइट आएगी जो गई है वो फ्लाइट अभी तक पहुंची नहीं है बारत सर का कोई उनके पास सिस्टम नहीं रह गया है आखरी बार आपके बेटे से कब बात हुई और कब जाकर जो है आपके बेटे की जो है मुबाइल या बैटरी जो कुछ भी प्रॉब्लम हुआ है वो कब हुआ है इंडिया की सुबह 10 वजे के बाद में कोई संपर्क नहीं है एक ऐसे मेरे पाय का लड़का है एक मेरे चैरे भाई का लड़का है जिसका नाम खान अब र्टर तंवर है जो कितने कितने बच्चे हैं आपके में हमारे दोबच्चे फसे हुए हैं लेकिन टोटल भारत के स्टूडेंट हो 26,800 स्टूडेंट है उन में से तीन फ्लाइट इंडिया में आ चुकी है बाकी फ्लाइट अभी तक कोई वहां पहुंची नहीं है दोनों बच्चों के नाम है मेरे एक का खान नोशाद अब्दुल रशीद दूसरे का नाम अबरा सोहेब अबरार तन्वर ये दो बच्चे हमारे भारत सरकार से हमारा आखरी विन तो थोड़ी परेशानी बढ़ गई है कि अभी वो किस हाल में होंगे मालूम नहीं कितने सालों से आपके बच्चे युक्रेन हमारे बच्चे वैसे हमारा एक बच्चा पहले युक्रेन गया था वो MBBS कंप्लीट करके आके इंडिया में अभी थाना के जूपिटर में डूटी कर रहा है उसके बाद हमने दूसरा बच्चा भेज दिया उसके बाद हमने तीसरा बच्चा भेजा ये दोनों का फाइनल येर है अभी वो फाइनल येर दिसंबर में था एक बच्चे का और एक बच्चे का जून 31 को था लेकिन वो दोनों भी अटक गए है भारत वाले हो, साइड में खड़े हो जाओ, पहले हम युक्रेनियन सरनाथियों को अंदर लेंगे, आप तो भारत जाओगे डारेक्ट, ये तो सरनारती है, इनके लिए पहले लाइन कुर लिए, आखरी बार जब आप से बात हुई, आज जो है, किस मैसेज दौरा बात हुई कि अब मतलब हमारी बैटरी डाउन हो रही है, हमारी बैटरी डाउन हो गई है, इसलिए हम आप से कॉंटेक्ट नहीं कर पाएंगे, अगर किसी का मोबाइल मिला तो हम उससे आप से बात कर सकते हैं, अभी तक कई घंटे बीट गे नहीं संबाद हो, अभी तक 10 वजे के अब जो है, कहां पर मतलब एग्जेक्ट वो कहां पर अभी है, ना कोई होटल है, ना कोई खाना है, ना पानी की सुविधा है, तो देखिए किस तरह से जो है, यह परिवार तडप रहा है, बहुत मतलब अपने आपको उन्होंने ठंडा करके बात कर रहे हैं, क्योंकि यह बात करने लाइक फिलाल नहीं थे लेकिन सरकार इस पर गंभीरता दे कि इनके बच्चा जो है जो दो लोग है दो मतलब एक ही घर के दो बेटे हैं इनके और दोनों जो है वहां फसे हुए हैं अब पहले तो ऐसा था कि वीडियो कॉलिंग के जरीए वाटसप के जरीए बात हो क्या नाम है आपका अब्दुल रशीद भाई जो है आखरी बार कब बात हुए आपकी बैटे से साथ में रहते हैं अच्छा तो क्या कहा उन्होंने क्या किस तरह की अपील की बड़े प्रेशान है और फेसिलिटी भी नहीं है और फिर उससे भी फरक नहीं पड़ता है लेक को सबको लेके गए और अभी आपका बात में नमबर आएगा तो अभी सुबह में फिर मेसेज है कि आप वेट करो भी तक फ्लाइट नहीं है आए एर्पोट पे तो आपको एर्पोर्ट पे लेके जाके क्या करेंगी तो मैं बेटा में क्या कर सकता हूं तो का अभी हम लोग ठंड भी महुंद ज्यादा है और रहने के बहुत वेश्ता नहीं है और खाने पिनेगा तो आपने फरक नहीं पढ़ता है कि चल जाता है वैसे क्यूंकि बॉर्डर पर पड़े तो यहां पर कोई होटल बगए भी नहीं है इसलिए जो मिलता और ठीक है नहीं मिलता तो कोई आप लोगों से वीडियो कॉलिंग पर बात हो रही थी पिछले दिनों तो आपके बेटे ने क्या कहा था हो जा रहे थे पहले अभी आपको एफरेल तक पढ़ना है एफरेल के बाद में देखेंगे अभी इसा यूद की कोई संभावना नहीं है और फिर अचाने में फिर भ प्रोब्लम आ गए तो भी बच्चे भी क्या करेंगे फिर उन्होंने कहा कि साइव इन्वेस्टिय में जाके दिन से बात किया तो दिन ने कहा कि आपको कोई प्रोब्लम नहीं है आप रहो यहां पे तो अपी तो सब वार चालू हो गया पी हम क्या करेंगे तो बहुत बैंक प्रोब्लम नहीं है आपको रुमानिया बॉर्टर पर जाना है तो इसलिए हम लोग रुमानिया में आ गया भी लेकिन अभी परसो आये थे सुपर साधे दस बिजगी बात आए तो अभी तक तो कुछ है नहीं अभी तो भी हम लोग इसाब पब्लिक है तो आप लोग अभी तो तीनी फ्लाइट आई है तो इसलिए आपको यहीं वेट करना है उसमें टाइम कितना लगेगा बॉला वह नहीं बता सकते है तो अभी तक उससे बात नहीं हो पाई है खतम हो गया उसका तो बोला में जैसे को चांस मिलेगा है को फ्रेंड अगर को ऐसा आएगा तो उसके मोबाइल से अगर चांस मेरा तो मैं आप से बात करूंगा लेकि इनर पे तक फिलाल तो भी तक फोन नहीं है और मेसेज भी नहीं है आपको एप्रिल के पहले तो आप जाए नहीं सकते अपरेल तक आप एंट्रेंड किजिए एपरेल में देखेंगे हम डिशिजन देंगे क्या करने का और अचाने में ऐसा वार हो गया क्या नाम है बेटेगा खान नोशाद अब्दुर रशित और दूसरा बेटा इसका नाम है सोयब अबरार तनवर अच्छा से अब सरकार से आप क्या उमीद लगा रहें सरकार को किस तरह से आप गुहार लगा रहें मेरी गुजरिश कर रहे उससे भी ज्याद को है और और बी ध्यन दे वें किके अईसा मेरा यह की बच्चा और भी लोगों के बच्च वह भी हमारे बच्च हमारे देष़ के तो मेरी अश्मीध है कि इन्शालइल से बच्चे आं लोगों के ऐसे हमारा भी बच्च आएगा नंबर क्या है नंबर क्या है आपका तो आपको कॉंटेक्ट करने के लिए नंबर पर कॉंटेक्ट होगा वापिस एक बार बता दीजिए नाइन थी टू थी एट जिरो सेवन सिक्स डबल नाइट ठीक आप रो यह मत तो देखिए जिस तरह से यह परिवार काफी गंभीर रूप से फिलाल सदमे में है इनका बेट से यह बात कर पा रहे हैं यह लोग लेकिन इस वीडियो को जो लोग भी देख रहे हैं वह ज्यादा से ज्यादा सेयर करें ताकि जो है इनका बेटा इनके घर तक पहुंचाया और यह वीडियो सरकार तक पहुंच जाए सरकार को भी जो है जानकारी हो जाए कि मुम्रा का द पीत जो युद्ध चालू हुई है और उसमें उनका बेटा फस गया है और इसी के साथ समाज राजनीती से जुड़ी होई खबरों को देखने के लिए देखते रहे प्रहाय टाइंग